Hello guys, welcome to all of you learn with me. स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel learn with me में। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक कीजिएगा और मैक्सिमम शेयर कीजिएगा। आज हम क्या पढ़ने वाले हैं? आज हम पढ़ेंगे अपना order and ranking based puzzle. ठीक है, आज हम क्या पढ़ेंगे? ऑर्डर और Ranking based puzzle. ठीक है, इस पे किस तरीके से क्वेश्चन पूछा जाता है ये आज हम डिस्कस करेंगे। ठीक है, इसके पहले अगर आप लोगों ने Order ranking का वीडियो नहीं देखा होगा तो इसे समझने के लिए आप प्लेलिस्ट पे जाइएगा और Order ranking का वीडियो देख लीजिएगा। ठीक है, ताकि इस पे बेस्ड PUZZLE आप लोग को बेहतर समझ आए। ठीक है, अब बात करूँ अगर Order ranking के PUZZLE की, तो ये एग्ज़ाम में कितने मार्क्स की पूछी जाती है? हमेशा तीन से पाँच मार्क्स की पूछी जाती है। ठीक है, कब पूछी जाएगी? हमेशा बैंक के एग्ज़ाम की बात करूँ तो हमेशा प्री में पूछी जाएगी, मेंस में कभी भी ये नहीं पूछा जाता है। ठीक है, कब पूछा जाता है? प्री में, मेंस में कभी भी ये नहीं पूछा जाएगा। ठीक है, तीन से पाँच मार्क्स का आता है, बहुत ईजी रहता है। ठीक है, फ्री के नंबर रहते हैं इस पर, बिल्कुल आसानी से हम इसे मार्क्स गेन कर सकते हैं। ठीक है, अगर बात करूं कि किस किस तरीके से PUZZLE पूछी जाती है इस पर, तो इस पर पूछा जाता है सबसे पहले एक हाइट का पूछ देगा आपसे। ठीक है, हाइट दिया रहेगा कि पाँच छः व्यक्ति हैं, मोस्टली वैसे छः लोगों का ही पूछता है ये। ठीक है, हाइट दे देगा कि छः व्यक्ति हैं, उनकी हाइट ऐसे ऐसे है। ठीक है, और वेट दे देगा, ठीक है, कि इनका वेट ऐसा ऐसा, आपको वेट अरेंज करना है। ठीक है, कौन सबसे ज़्यादा भारी, कौन सबसे ज़्यादा हल्का है। ठीक है, और और क्या बोल देगा? मार्क्स बोल देगा कि कोई एग्ज़ाम हुआ, इसमें इसे इतने मार्क्स मिले, इसे इतने मार्क्स मिले, इनको अरेंज करोगे किसके सबसे ज़्यादा मिले, किसे सबसे कम मिले। ठीक है, और हाइट हो गया, वेट हो गया, मार्क्स हो गया। ठीक है, नंबर्स ऑफ पेन्स दे देगा, नंबर ऑफ चॉकलेट्स दे देगा। ठीक है, और नंबर ऑफ बुक्स दे देगा। ठीक है, कि छः व्यक्ति हैं उनके पास अलग अलग नंबर की पेन है, छः व्यक्ति हैं उनके पास अलग अलग नंबर की चॉकलेट है। ठीक है, छः व्यक्ति उनके पास अलग अलग नंबर पे बुक है, किसके पास सबसे ज़्यादा है, किसके पास सबसे कम है, ये हमें ऐसे पूरा अरेंज करना होता है। ठीक है, आज हम यही पढ़ना सीखेंगे। इसकी मैं दो क्लास लूँगी जिससे कि आप लोगों का तीन से पाँच मार्क्स पूरा फिक्स हो जाएगा। ठीक है, बहुत इजी रहता है, सबसे PUZZLE में सबसे इजी यही वाला रहता है। ठीक है, एकदम इजी रहता है, मुश्किल से एक से डेढ़ मिनट में ये क्या हो जाता है, सॉल्व हो जाता है। ठीक है, ज़्यादा बड़ा नहीं रहता है, बिल्कुल छोटा क्वेश्चन रहेगा और एक से डेढ़ मिनट में हम इसे सॉल्व कर लेते हैं। ठीक है, तो अब चलते हैं हम अपने आप लोग को ये समझ में आ गया। अब कहाँ चलते हैं हम, क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ठीक है, ये समझ में आ गया बेसिक कि किस किस तरीके से पूछा जाएगा, किस किस टाइप के पूछे जाएंगे, कितने मार्क्स के पूछे जाएंगे और कैसे एग्जाम में पूछे जाएंगे। ठीक है, ये सब क्लियर हो गया।
अब चलते हैं हम क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन ये रहा हिंदी पे, ठीक है, ये हिंदी पे लिखा हुआ है, आप इसका स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हैं। अब चलते हैं हम इंग्लिश के क्वेश्चन की तरफ, ठीक है। इंग्लिश पे ये रहा, ये बहुत छोटी PUZZLE रहती है, इतनी ही बड़ी पूछी जाती है, ठीक है, इससे एक दो लाइन ज़्यादा हो सकती है, ठीक है, इतनी ही पूछी जाएगी, बहुत ईजी रहता है, बहुत आसानी से हम इसे सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है। आप देखना भी किस तरीके से हम क्वेश्चन को सॉल्व करना सीखते हैं, ठीक है। क्या बोल रहा है क्वेश्चन पढ़ना हम स्टार्ट करते हैं। Six friends A B C D E and F have a different number of pens, ठीक है। छः व्यक्ति दिए हुए हैं, छः मित्र हैं, कौन कौन से, ए बी सी डी और ई एफ, ठीक है। इनके पास अलग अलग नंबर पे पेन है, ठीक है। इनके मान लो किसी के पास पाँच पेन है, किसी के पास दस, किसी के पास बीस, किसी के पास तेरह, किसी के पास सत्रह, हमें नहीं पता, ठीक है। अलग अलग नंबर पे पेन दिया हुआ है, ठीक है। क्या बोल रहा है, the person who has least number of pens is not C. वह व्यक्ति जिसके पास सबसे कम नंबर की पेन है वो सी नहीं है। देखो अब इसमें कैसे पढ़ाया जाता है, इसे ज़्यादा और कम से बताया जाता है, ठीक है। हम ऐसा नहीं पढ़ेंगे, ठीक है, हम ऐसे नहीं पढ़ेंगे। हम कैसे पढ़ेंगे, हम यहाँ पे ऐसे छः बना लेते हैं बॉक्स, ठीक है, ये छः बॉक्स हो गए, ठीक है। हमने क्या किया, ऐसे छः बॉक्स बना लिए, ठीक है। अब मैं क्या करूँगी, जैसा जैसा ये बोलते जाएगा वैसे उसी हिसाब से मैं इन छः को अरेंज करते जाऊँगी, ठीक है। ये मेरा सबसे कम वाला बॉक्स रहेगा, ये सबसे ज़्यादा वाला, ठीक है, कम वाला नीचे ज़्यादा वाला ऊपर, ठीक है। इसी हिसाब से मैं अरेंज करूँगी, आप देखना कि इसमें कितनी जल्दी हम सॉल्व कर पाते हैं, ठीक है। तो चलिए पढ़ते हैं हम क्या बोल रहा है। देखो, the person who has least number of pens is not C. अब मैंने लिखा कि ये जो है सबसे कम वाला, ठीक है, ये जो है सबसे कम वाला, ये नहीं है, कौन नहीं है, सी, मतलब सी यहाँ पे नहीं आएगा सबसे कम वाले में, ठीक है। अब आगे क्या बोल रहा है, the person who has the second highest number of pens has eighteen pens, ठीक है। वह व्यक्ति जो क्या second highest number of pens, मतलब जो दूसरा सबसे ज़्यादा पेन रखता है, सबसे ज़्यादा वाला ये है, तो दूसरा सबसे ज़्यादा मतलब ये वाला, ठीक है, दूसरा सबसे ज़्यादा मतलब कौन आ गया, ये वाला, ठीक है, ये वाला आया। इसके पास कितनी पेन है बोल रहा है, अट्ठारह पेन है, ठीक है। तो हम लिख लेते हैं यहाँ पे जो व्यक्ति आएगा उसके पास अट्ठारह पेन है, ठीक है। अब क्या बोल रहा है आगे, D has more pen than only E and C. D के पास ज़्यादा पेन है किससे, केवल ई और सी से ही, ठीक है। डी के पास ज़्यादा पेन आएंगी केवल ई और सी से, ठीक है। ज़्यादा पेन है ई और सी से, बाकी सबसे कम पेन है, ठीक है। तो ई सी यहाँ पे आ सकता है, ई सी यहाँ पे, ठीक है। उसके इसके नीचे और कोई है क्या, नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा, क्योंकि इसने एक वर्ड यूज़ कर लिया है ओनली, ठीक है, मतलब केवल ई और सी से ही ज़्यादा है, बाकी सबसे क्या है, कम है। तो डी यहाँ पे अरेंज हो जाएगा। समझ में आया ना, डी यहाँ पे अरेंज क्यों हुआ, क्योंकि इसमें एक वर्ड दिया हुआ है ओनली, ठीक है, मतलब केवल ई और सी से ही ज़्यादा पेन है, बाकी सबसे डी के पास कम पेन है, तो ई सी यहाँ पे आ जाएंगे, ठीक है। अब मुझे पता है सी यहाँ पे आना नहीं, ठीक है, ई सी यहाँ पे, ई सी यहाँ पे, और सी यहाँ पे आना नहीं, तो यहाँ पे कौन बचेगा हमारा, ई। यहाँ पे कौन बचा हमारा, ई मैंने लिख लिया, यहाँ पे आ गया ई, सी यहाँ पे आना नहीं था तो ऊपर पे कौन आ जाएगा, सी। तो डी, सी और ई ये तो हमारे क्या हो चुके हैं, अरेंज हो चुके हैं, ठीक है। ये इन्फॉर्मेशन यूज़ हो गई, यहाँ तक के पढ़ के हमने ऐसा अरेंज कर लिया, ठीक है। अब पढ़ते हैं हम आगे। अब क्या बोल रहा है, देखो कहाँ तक हो गया था, ई एंड सी तक का, ठीक है। D has more pens than only E and C, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, B has more pens, B के पास ज़्यादा पेन है, किससे ज़्यादा पेन है, देन ए, ए से ज़्यादा पेन है। ए के तुरंत ऊपर भी आ सकता है या फिर बाद में भी, हमें नहीं पता, ठीक है, कहीं पे भी आ सकता है, ठीक है। बी के पास क्या है, ए से ज़्यादा पेन है बट लेस देन एफ, ठीक है, पर एफ से क्या है, कम पेन है। अब देखो एफ बी ए अरेंज होना, और यहाँ पे भी तीन ही बॉक्स बचे हैं, ज़्यादा बचे हैं क्या नहीं, तो हम क्या करेंगे, एफ बी और ए, बी के नीचे ए आना है, एफ के नीचे बी आना है, तो ये भी क्या हो गया हमारा, अरेंज हो गया, ठीक है। ये भी क्या हो गया हमारा, अरेंज हो गया। अब क्या बोल रहा है, देखो पर्सन्स तो अरेंज हो गए। अब क्या बोल रहा है आगे, D has five pens less than B. अब बी के पास कितनी पेन है, देखो क्या बोल रहा है, डी के पास कितनी पेन है, बी से पाँच पेन कम है, ठीक है। मतलब बी के पास कितनी आ गई, अट्ठारह, तो अट्ठारह में से पाँच कम हो गया, मतलब डी के पास कितनी बची, तेरह पेन, ठीक है। अट्ठारह में से पाँच गया तो तेरह, ठीक है। Eighteen minus five is equal to thirteen, ठीक है। ये आ गया। बी डी के पास कितनी पेन निकल के आ गई, तेरह। और बोल रहा है seven is the least number of pens, मतलब सबसे कम नंबर की पेन कौन सी है, सेवन, तो सेवन कहाँ जाएगा, सबसे नीचे पे, ठीक है। तो ये क्या हो गया, इस क्वेश्चन से पढ़ के हमने क्या किया, ये अपना ये PUZZLE सॉल्व कर लिया, ठीक है। ये PUZZLE क्या हो गई हमारी, सॉल्व हो गई। कैसे अरेंज हुआ, सबसे ज़्यादा पेन है एफ के पास, उससे कम पेन है बी के पास जिसके पास अट्ठारह पेन है, ठीक है। उससे कम पेन है ए के पास, उससे कम पेन है डी के पास, डी के पास कितनी है, थर्टीन पेन, ठीक है। उससे कम है सी के पास और उससे भी कम है ई के पास जिसके पास सेवन पेन है, ठीक है। तो ये हमारा अरेंज हो चुका है, ठीक है। इससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चन पूछेगा हम क्या करेंगे, उसको सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। ये समझ में आया, उम्मीद करती हूँ कि आप लोग को समझ आ चुका होगा, ठीक है। अब चलते हैं हम अपने दूसरे क्वेश्चन की तरफ। दूसरा क्वेश्चन ये रहा हिंदी पे, आप इसका स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हैं। अब चलते हैं हम अपने इंग्लिश के क्वेश्चन की तरफ। इंग्लिश का क्वेश्चन ये रहा, ठीक है। पहला हम लोगों ने पढ़ा पेन वाला, अब देखते हैं इसमें क्या बोल रहा है, ठीक है। सिक्स फ्रेंड्स, छः मित्र हैं, कौन कौन से, मोनू, बिट्टू, तुषार, हेतल, विवेक और दिव्या, ठीक है। ये छः नाम दिए हुए हैं। Are working in two different companies A and B, ठीक है। ये क्या है, दो अलग अलग कंपनियों में काम करते हैं, कंपनी ए और कंपनी बी, ठीक है। और क्या बोल रहा है, छः व्यक्ति हैं, ए और बी में काम करते हैं, ठीक है। और क्या बोला है, with three in each company, मतलब तीन व्यक्ति इसमें काम करेंगे और तीन व्यक्ति इसमें काम करेंगे, ठीक है। छः व्यक्ति हैं, तीन व्यक्ति इसमें आना है, तीन व्यक्ति इसमें आना है, ठीक है, मतलब बराबर बराबर आएंगे, ठीक है भैया। और क्या बोल रहा है आगे, Each of them earns a different amount. अब बोल रहा है कि ये जो छः है ये क्या है, अलग अलग पैसे कमाते हैं, ठीक है। ये तो हो गया। अब इसमें हमें क्या अरेंज करना पड़ेगा, एक तो कंपनी अरेंज करनी पड़ेगी, कौन कंपनी ए में काम कर रहा है, कौन कंपनी बी में काम कर रहा है, ठीक है। और क्या हमें सॉल्व करना पड़ेगा, हमें सॉल्व करना पड़ेगा कि कौन कौन से कैसे कैसे अमाउंट कमाते हैं, ठीक है। कौन सबसे ज़्यादा कमाता है, कौन सबसे कम कमाता है, ठीक है। तो हम इसे छः बना लेते हैं, ठीक है। कितने हो गए, तीन दो पाँच छः, ठीक है। हमें इसमें क्या क्या अरेंज करना है, एक तो कंपनी अरेंज करना है और इनका अमाउंट, ठीक है। हो सकता है कोई दस हज़ार कमाता हो सकता है कोई बीस, हो सकता है कोई पाँच, हो सकता है कोई सात, हो सकता है कोई पच्चीस, हमें नहीं पता कितना कितना अमाउंट ये कमाते हैं, ठीक है। तो जो सबसे ज़्यादा कमाने वाला आएगा वो कहाँ जाएगा, यहाँ ऊपर पे। जो सबसे कम कमाएगा वो कहाँ जाएगा, नीचे पे, ठीक है। इस तरीके से हम क्या करेंगे, अरेंज कर लेंगे, ठीक है। अब पढ़ते हैं आगे, Tushar works in company B. अब देखो कंपनी बी, ये मैं ऐसे बना लेती हूँ, ठीक है। कंपनी बी में कौन काम करता है, तुषार। ये आ गया यहाँ पे तुषार, एक जन तो कंपनी बी का फिक्स हो चुका है, ठीक है, तुषार फिक्स हो गया। अब क्या बोल रहा है, Tushar works in company B and earns the least. अब सबसे लीस्ट मतलब सबसे कम वाला, ठीक है, कम वाला कौन है, तुषार। तुषार सबसे कम पैसे कमाता है, ठीक है, हमने लिख लिया तुषार सबसे कम पैसे कमाता है, ठीक। इतना समझ में आया ना, कंपनी बी में काम करता है और सबसे कम पैसे कमाता है, ठीक है। अब क्या बोल रहा है आगे, Vivek and Divya do not work in company B. अब विवेक और दिव्या कंपनी बी में नहीं काम करेंगे तो कहाँ काम करेंगे, कंपनी ए, क्योंकि दो ही कंपनी है, तो विवेक यहाँ आ गया, दिव्या यहाँ आ गई, ठीक है। कंपनी ए में दो व्यक्ति विवेक और दिव्या, कंपनी बी में एक व्यक्ति तुषार, ठीक है, इतना हो गया। Vivek and Divya do not work in company B and none of them earns the maximum amount. अब बोल रहा है कि मैक्सिमम मतलब सबसे ज़्यादा ये वाला, यहाँ पे कौन नहीं आना, विवेक भी नहीं आना, यहाँ पे कौन नहीं आना, दिव्या भी नहीं आना। तो हम यहाँ पे लिख लेते हैं कि यहाँ पे नहीं आएंगे विवेक और एक मिनट इस साइड पे लिख लेते हैं हम, ठीक है। यहाँ पे नहीं आएंगे विवेक और दिव्या, ठीक है, यहाँ पे विवेक और दिव्या नहीं आएंगे, ठीक है। और क्या बोल रहा है, देखो इतना हो गया, विवेक और दिव्या वहाँ पे नहीं आएंगे, none of them earns the maximum amount, मतलब सबसे ज़्यादा अमाउंट विवेक और दिव्या नहीं कमाएंगे, ठीक है। और बोल रहा है ये Bittu earns less than Hetal and Vivek. अब बोल रहा है देखो बिट्टू क्या है, Bittu earns less than Hetal और विवेक। हेतल और विवेक से कम पैसे कमाता है, हेतल और विवेक से कम पैसे कौन कमाता है, बिट्टू, ठीक है। हेतल और विवेक से नीचे ही आएगा बिट्टू, कहाँ पे आएगा हमें नहीं पता, ठीक है। और क्या बोल रहा है, और क्या बोल रहा आगे, यहाँ तक हो गया। Monu does not work in the company in which Tushar works. Monu उस कंपनी में काम नहीं करता जहाँ पे तुषार काम करता है। तुषार कहाँ काम करता है? कंपनी बी में। तो मोनू कंपनी बी में आएगा क्या? नहीं। तो मोनू कहाँ आ गया? कंपनी ए में। अब तीन व्यक्ति देखो हो चुके हैं कंपनी ए में, विवेक, दिव्या और मोनू। कंपनी बी में तुषार। अब बचा कौन कौन? मोनू हो चुका है, हो चुका है बिट्टू, बिट्टू नहीं हुआ, बिट्टू बचा जो कहाँ आ गया? कंपनी बी में, ठीक है, बिट्टू आ गया। और और कौन बचा? तुषार हो चुका है, हेतल, हेतल बची, हेतल आ गई कंपनी बी में। देखो कंपनी तो हमारी अरेंज हो गई, विवेक, दिव्या, मोनू कंपनी ए में और कंपनी बी में तुषार, बिट्टू और हेतल, ठीक है, ये हमारा अरेंज हो चुका है। अब बचा क्या हमारा अमाउंट वाला, उसे भी हमें अरेंज करना है, ठीक है। अब बोल रहा है आगे क्या बोल रहा है, Monu does not work in the company in which Tushar works, यहाँ तक कहोगे। एंड ही, ही किसके लिए यूज हो गया? मोनू के लिए, ठीक है। एंड का और हु का मैंने Concept बता रखा है आप लोगों को, ठीक है। एंड किसके लिए यूज़ हो गया? मोनू के लिए, ठीक है। एंड के बाद ही किसके लिए यूज़ हो गया? मोनू के लिए, ठीक है। Monu and he earns, he earns मतलब मोनू अर्न्स, ठीक है। And he earns more than Divya, ठीक है, मतलब मोनू, मोनू क्या करता है? दिव्या से ज़्यादा पैसे कमाता है, ठीक है, दिव्या से ज़्यादा पैसे कमाता है, लेकिन but less than Bittu, but Bittu से कम पैसे कमाता है, मतलब बिट्टू के नीचे मोनू आएगा, ठीक है। देखो अब पता चल गया मुझे, देखो दिव्या, दिव्या के ऊपर मोनू, ठीक है, मोनू के ऊपर बिट्टू और यही बिट्टू के ऊपर हेतल और विवेक, पांच व्यक्ति हैं। हेतल विवेक दो हो गए, बिट्टू तीसरा हो गया, मोनू चौथा हो गया, दिव्या पांचवी हो गई। और यहाँ पे भी पांच सीट है, मतलब सबसे नीचे पे कौन आ गई? दिव्या, तुषार वाले के ऊपर, ठीक है, दिव्या आ गई, ये तो दिव्या अरेंज हो गई। दिव्या के ऊपर कौन आना है? मोनू, तो ये हो गया मोनू अरेंज, ठीक है। अब मोनू के ऊपर कौन आना है? बिट्टू, ये हो गया बिट्टू अरेंज, ठीक है। यहाँ तक का अरेंज हो चुका है। बिट्टू के नीचे ही मोनू और दिव्या आने थे तो वो हमने ऐसे अरेंज कर लिए, ठीक है। यहाँ पे इनके तुरंत नीचे आए, क्यों? क्योंकि यहाँ पे और प्लेस नहीं थी, ठीक है। यहाँ तुरंत तुरंत नीचे आ गए, ठीक है, तुरंत भी आ सकते थे और वैसे भी आ सकते थे क्योंकि यहाँ पे ओनली लिखा हुआ नहीं था, बट प्लेस दो ही बची थी, इसलिए ये क्या कैसे अरेंज हुए? मोनू और दिव्या ऐसे ही अरेंज हो गए, ठीक है। अब देखो यहाँ पे बिट्टू दिख रहा है, ये बिट्टू हो चुका है, ठीक है। बिट्टू के ऊपर कौन आना है? हेतल और विवेक आने हैं, ठीक है। हेतल विवेक यहाँ पे भी आ सकते हैं, हेतल विवेक यहाँ पे भी आ सकते हैं, ठीक है। अब क्या बोल रहा है देखो, अब क्या बोल रहा है ये, विवेक ऊपर वाले पे आना नहीं है और दिव्या ऊपर वाले, दिव्या तो आ गई यहाँ पे, तो दिव्या तो वैसे ही नहीं आनी, ठीक। विवेक यहाँ पे ऊपर पे नहीं आना, तो ऊपर पे कौन आ गया? हेतल, ठीक है। ऊपर पे कौन आ गया? हेतल। हेतल सबसे ज़्यादा पैसे कमा रही है, ठीक है। उसके नीचे बचा कौन? विवेक, तो विवेक कहाँ? सेकेंड हाईएस्ट, ठीक है।
सबसे ज़्यादा पैसे कौन कमा रहा है, हेतल, ठीक है, सबसे ज़्यादा हेतल, हेतल के बाद कमा रहा है विवेक, विवेक के बाद बिट्टू, बिट्टू के बाद मोनू, मोनू के बाद दिव्या, दिव्या के बाद तुषार, ठीक है। ये हमारा क्या हो गया, अरेंज हो गया इनके अमाउंट के हिसाब से, ठीक है। और ये कंपनी अरेंज हो गई, ठीक है। इससे हम लोगों ने क्या सीखा, कभी भी आएगा तो हम कम ज़्यादा ऐसे करके अरेंज नहीं करेंगे, ठीक है, कि ए सबसे ज़्यादा, ए से ए क्या है बी से ज़्यादा, पर बी क्या है कम है सी से, इस तरीके से हम नहीं करेंगे। हम डायरेक्ट बॉक्स बनाएंगे और तुरंत तुरंत इस पर अरेंज करते जाएंगे, ठीक है। यहाँ तक का समझ में आया। तो चलिए अब हम चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। तो तीसरा क्वेश्चन ये रहा, ठीक है। ये भी बिल्कुल छोटा सा क्वेश्चन है, जल्दी से ये सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। ये हिंदी पे है, आप इसका स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हैं। अब चलते हैं हम अपने इंग्लिश के क्वेश्चन की तरफ। इंग्लिश पे ये रहा, क्या बोल रहा है question, a group of six friends M N O P Q and R score different marks in S B I exam. S B I State Bank of India का पेपर होता है, ठीक है। छः मित्र हैं, उनको सबको अलग अलग मार्क्स मिलते हैं, ठीक है। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, ये छः बना लेते हैं, ठीक है, चार पाँच छः, ठीक है। इससे सबसे ज़्यादा वाला ये रहा, सबसे कम वाला ये रहा, ठीक है। उस हिसाब से हम क्या करेंगे, अपना अरेंज करेंगे, ठीक है। क्या बोल रहा है क्वेश्चन को पढ़ना हम स्टार्ट कर देते हैं। अच्छा, क्वेश्चन पढ़ने से पहले एक बात, कल वाला एक क्वेश्चन था जिसमें मैंने आप लोगों को एक क्वेश्चन पढ़ा था, उनकी डिफरेंट डिफरेंट हॉबी रहती है, ठीक है। उस हॉबी में हिंदी वाला क्वेश्चन बिल्कुल सही था, इंग्लिश वाले क्वेश्चन में बाई मिस्टेक रोविंग टाइप हो गया था, पर मैं पढ़ रही थी सिंगिंग, क्योंकि मुझे ध्यान था कि वहाँ पे सिंगिंग लिखा हुआ था, ठीक है, तो मैं उसे सिंगिंग ही पढ़ रही थी, तो वो वहाँ पे गलती हो गई थी कि रोविंग टाइप हो गया था, ठीक है। तो उस रोविंग को आप सिंगिंग कर लेना इंग्लिश वाले क्वेश्चन में, ठीक है। अब आते हैं हम इस क्वेश्चन पे, ठीक है। क्या लिखा हुआ है पढ़ते हैं हम। यहाँ तक हो गया sbi एग्जाम। अब क्या बोल रहा है, the one who scored the highest marks in the group, जो क्या है सबसे ज़्यादा मार्क्स लाता है ग्रुप में, ठीक है। मतलब कौन सा वाला आ गया, ये वाला, ये जो सबसे ज़्यादा मार्क्स ला रहा है, ये क्या बोल रहा है, is neither O nor N, ठीक है। मतलब ये कौन नहीं है, ओ भी यहाँ पे नहीं आना, एन भी यहाँ पे नहीं आना, हमने लिख लिया ओ भी नहीं आएगा और एन भी नहीं आएगा वहाँ पे, ठीक है। अब बोल रहा है Q scored third lowest marks, third तीसरा सबसे कम मार्क्स किसे मिलते हैं, क्यू को। अब सबसे कम, कम यहाँ से चालू होता है तो तीसरा सबसे कम, ये पहला सबसे कम, ये दूसरा सबसे कम और ये तीसरा, यहाँ पे कौन आ रहा है, क्यू, ठीक है। तो हमने यहाँ पे लिख लिया क्यू को, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, क्यू तक का हो गया। अब क्या बोल रहा है, R scored more marks than only N. R क्या है, केवल एन से ज़्यादा मार्क्स प्राप्त करता है, ठीक है, केवल एन से ज़्यादा, यहाँ पे फिर वर्ड आ गया ओनली, मतलब डेफिनेटली are के नीचे एन आना है, ठीक है। अब बोल रहा है देखो आर के नीचे तो एन आएगा, पर कहाँ पे आएगा, यहाँ पे। अब यहाँ पे क्यों आएगा ये कैसे पता चला मुझे, क्योंकि इसने यहाँ पे बोल रखा है कि R scored more marks than only N, केवल एन से ज़्यादा मार्क्स मिलता है आर को, बाकी सबसे इसका मतलब क्या हो गया, बाकी सबसे कम मार्क्स मिलता है, केवल एन से ज़्यादा पाएगा नंबर, बाकी सबसे क्या आएगा, कम नंबर आ जाएगा, मतलब एन, एन के नीचे, एन के ऊपर आर, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ, आर, आर के नीचे एन, ठीक है। एन से ही केवल आर को ज़्यादा मार्क्स मिलते हैं ऐसा बोल रहा है, मतलब बाकी सबसे कम मिलते हैं, ठीक है। आ, आर को केवल एन से ज़्यादा मार्क्स मिल रहे हैं, बाकी सबसे कम मिल रहे हैं, इसके कहने का मतलब, ठीक है। ये समझ में आया। अब आगे बढ़ते हैं, आगे क्या बोल रहा है, O scored more than Q, O क्या है, क्यू से ज़्यादा मार्क्स मिलता है, ठीक है। तो क्यू के नीचे तो जगह ही नहीं बची, मतलब ओ तो ऊपर ही आना, ये तो फिक्स है, ठीक है। और क्या बोल रहा है, but did not score the third highest marks, मतलब सबसे हाईएस्ट ये वाला, ठीक है, सबसे हाईएस्ट ये वाला मार्क्स, थर्ड हाईएस्ट ओ को, ओ को नहीं मिलता है थर्ड हाईएस्ट, ठीक है, थर्ड हाईएस्ट नहीं मिलता, मतलब पहला हाईएस्ट यहाँ पे ओ नहीं आना, ठीक है, यहाँ पे, यहाँ पे, मतलब देखो क्या बोल रहा है ये, O scored more more than Q, ठीक है, क्यू से ज़्यादा मार्क्स मिलता है, but did not score the third highest mark, मतलब पहला हाईएस्ट, दूसरा हाईएस्ट और ये तीसरा, ये वाली जगह पे कौन नहीं आएगा, ओ नहीं आएगा, ठीक है, इसको थर्ड हाईएस्ट मार्क्स नहीं मिलता है। इतना समझ में आ गया, ठीक है। और क्या बोल रहा है, देखो ये क्यू के ऊपर ही ओ आएगा, वो तो डेफिनेटली ही आएगा, क्यू के नीचे तो प्लेस नहीं बची है, ठीक है, यहाँ तक का हो गया। अब देखो ओ यहाँ पे नहीं आ रहा है, ओ यहाँ पे नहीं आ रहा, तो ओ के लिए कौन सी प्लेस बची, ये वाली, यहाँ पे कौन आ गया, ओ आ गया, ठीक है, ये हो गया हमारा। एन यहाँ पे नहीं आ रहा, तो एन के लिए कौन सी प्लेस बची, ये वाली, एन तो हो ही रखा है यहाँ पे, ठीक है, ये एन अरेंज हो चुका है, ठीक है, इतना हो गया। अब क्या बोल रहा है देखो, M score more than Q, Q से ज़्यादा है एम का स्कोर, ठीक है, क्यू से ज़्यादा आ गया, एम का स्कोर कहीं पे भी आ सकता है, हमें नहीं पता, ठीक है। बट लेस देन ओ, पर ओ से क्या है, कम मार्क्स है, ठीक है, मतलब ओ, ओ के नीचे ही एम, एम के नीचे ही क्यू, ओ और क्यू के बीच में एक ही प्लेस बची तो यहीं पे एम आ जाएगा, ठीक है, ये भी फिक्स हो गया। अब बचा कौन, कौन कौन थे, M N O, M N हो, हो चुका है, ठीक है, एम ये रहा, एन ये रहा, ये ओ, पी, पी हुआ है क्या नहीं, पी आ गया यहाँ पे, पी क्यू आर, ठीक है, इतना हमने जमा लिया अपना PUZZLE, ये हमारी सॉल्व हो गई, ठीक है। क्या बोल रहा है और आगे, the one who scored fourth least, अब लीस्ट मतलब सबसे कम वाला, तो फोर्थ लिस्ट मतलब ये पहला सबसे कम, ये दूसरा सबसे कम, तीसरा सबसे कम, ये चौथा सबसे कम। ये क्या है, स्कोर्ड 170, मतलब एम को कितने मार्क्स मिलते हैं, 170 मार्क्स, ठीक है। जितने इन्फॉर्मेशन दी हुई थी उससे हमने अपना ये अरेंज कर लिया। कैसे कैसे अरेंज हुए, पी को सबसे ज़्यादा मार्क्स, उससे कम ओ को, उससे कम एम को, उसके उससे कम क्यू को, उससे कम आर को, उससे कम एन को, तो ये हमारे PUZZLE सॉल्व हो गए, ठीक है। अब आज की सेशन से हमने क्या सीखा, आज के सेशन से हमने क्या सीखा, हमने सीखा कि कभी भी Order ranking के क्वेश्चन आएंगे तो कभी भी बहुत ज़्यादा लेंदी क्वेश्चन नहीं आएंगे, हमेशा प्री में पूछे जाएंगे, कभी भी मेंस में नहीं पूछे जाएंगे, ठीक है। मार्क्स कितने मार्क्स के आएंगे, तीन से पाँच मार्क्स के आएंगे। टाइम कितना देना है, एक से डेढ़ मिनट का टाइम देना है, ठीक है। और सॉल्व कैसे करना है, कभी भी ये साइन लेके हम सॉल्व नहीं करेंगे, कम ज़्यादा का हम क्या करेंगे, बॉक्स बनाएंगे, ऐसे गोल गोल सर्कल बना के जल्दी जल्दी से सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। आप लोग देख सकते हैं कि कितनी आसानी से ये सॉल्व हो जाता है, ठीक है। बहुत ज़्यादा टफ नहीं रहता, बहुत ईजी रहता है, ये आसानी से सॉल्व हो जाता है, ठीक है। इसकी एक क्लास ये हो गई, उम्मीद करती हूँ कि ये आप लोगों को समझ में आ गया होगा, ठीक है। इसकी एक क्लास और लूँगी मैं, जिससे कि Order ranking पूरा अच्छे तरीके से हमारा कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो मुलाकात होगी फिर अगले सेशन में, ठीक है, एक नए Concept के साथ, ठीक है। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा, मैक्सिमम शेयर कीजिएगा और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि क्या आप लोग को ये समझ आ रहा है, ठीक है। तो सेशन को एंड अप करते हैं। Till then keep learning, keep practising. Thank you and bye bye.